पहली और आज की सबसे बड़ी खबर के बारे में जहां पंजाब कॉंग्रेस के अध्यक्शन अव जो सिंग सिथू दिली में आमादमी पार्टे के खिलाफ और प्रदर्शन कर रहे हैं और धर्ना दे रहे हैं तो वहीं दूसरी खबर की बात करेंगे जिसमें दुनिया में अ कॉंग्रेस के कई बड़े नेता बीजेपी में शामिल हो गए हैं तो चलिए आप खबरों का आगास करते हैं विस्तार के साथ सबसे पहले बात दिली की करेंगे जहां पर दिली में जुस तरीके से पंजाब कॉंग्रेस अध्यक्शन अज्जो सिंग सिथू दिली में सीम आ अरविंद के जुरिवाल राजु सरकार के खिलाफ धरने में शामिल हुए थे और अब इसे नवजो सिंग सिथू को पलटवार इसका माना जा रहा है कॉंग्रेस अब दिली के गेस्टू टीचर्स को धरने में शामिल होकर अरविंद के जुरिवाल को दिली में ही धरने की क पूशिश कर रही है नवजो सिंझ सिद्धू ने सीयम अर्विंद के जुरिवाल को चुनोपी दी है कि अगर दम है तो उनके सवालों की जवाब दे कर दिखाएं इससे पहले भी सिद्धू अर्विंद के जुरिवाल पर निशाना साथ चुके हैं उन्होंने कहा था कि शीश में उनको रेगुलर किया जाएगा एक पैसा दिया है एक बात ये बताएं मैं पंजाब में भी यही रोता रहता हूं कि बजटरी एलोकेशन करो और नीती योजना बद तरीके से विकास करो तो बताओ आपकी कुंसी नीती है ना नीती है ना नियत है देवताओं की नियत में फरक अगर आ जाए तो नजारा चाहे जन्नत का क्यों ना हो घर्क हो जाएगा तुमने गर्क कर दिया बाइस बाइस हजार गैस्टीचर्स को तुमने बंधुआ मज़्दूरों की तरह रख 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 रहे हैं दियारी करवारे हो तुम और वहां के लेक्षर करते हो पह पर के बाहर जो प्रदर्शन किया है यह काफी एहम इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इससे पहले कुछ दिन पहले हमने देखा था जब अर्विन के जईवाल पंजाब गए थे और वहां जाकर उन्होंने सरकार के खिलाव धरना दिया था नमाम समीकर्णों को किस तरीके से आ पर या साम आदमी पार्टी के द्वारा हर बार की आजाता रहा है अब बात नवजो सिंग सिद्धू के धरने को लेकर कर ले तो जब भी अर्विन केजरीवाल या मनीश सोधिया पंजाब आए हैं तो यहां उन्होंने शिक्षा का मुद्दा जरूर उठाया है ज्यादा प मुद्दे की हकीकत आपके राज्य में क्या है इसलिए अब जो सिंग सिद्धू आज दिली गए वहाँ वे केजरीवाल के आवाज के बाहर धरने पर बैठ गया और मुद्दा जो था वो यह था कि 22,000 गैस्ट टीचर जिनसे आपने 7 साल पहले वादा किया था कि जैसे ही व केजरीवाल के आवाज के बाहर धरने पर बैठ गए अब चुनावी माहुले तो ऐसे में इतने बड़े मुद्दे को क्यों ना भुना है पंजाब कॉंग्रेस इसलिए नव्जो सिंग सिद्धू भी दिली पहुँच गए केजरीवाल आवाज के बाहर वे भी धरने पर बै यानि की सीधा सा ये निशाना है कि पहले आप अपना राज्य संभाले उसके बाद आप दूसरे राज्यों में जाकर शिक्षा की बात करें आपके यहां के खुदके गैस टीचर ये मांग कर रहे हैं कि आप जो तीन बार हमसे वादा कर चुके हैं कि हमें पक्का कीजिए व काफी कमजोर हो गए थे तो ऐसे में अब जरूरी ये है कि केजरिवाल को पहले तो इन शिक्षकों को पक्का करना चाहिए वो एंसीडी जुनाव में भी अब उतरना चाहते हैं तो तमाम समीकरणों को ध्यान में रखते हुए इस तरह कि जो प्रदर्शन है वो आम आदमी पार्टे के फिलाल हित में बिल्कुल अज़र नहीं आ रही है मुसकान बिल्कुल पलवी जी और ये बात देखिए इस खास भी है क्योंकि जब जिस तरीके से नवजो सिंग सिदू ने ये तंज कसा है कि जिनके खुद के घर शीशे के होते हैं उनको दूसरों के घरों में से खिलाफ करते रहे तो जहां कहीं न कहीं कुछ पकड़ अर्विन केज्रिवाल बना रहे हैं बाके तमाम राज्यों में वह पकड़ उनकी फीके पड़ते जाएगी क्योंकि हर बार वो जिस भी राज्यों में जाते हैं वो ये बात कहते हैं कि आप दिल्ली को देख तो ये ठीक है कि दिल्ली में शिक्षा का इसतर अर्विन केज्रिवाल के आने के बात सुधरा है क्योंकि दिल्ली नगर निगम के पास जो है वो सिर्फ 1600 के असपास स्कूल है और उनकी इस्थती दिल्ली के सरकारी स्कूलों से बहतर नहीं है तो स्कूलों पर काम किया है अर अर्विन केज्रिवाल लगातार निजी स्कूलों के पीछे पड़े रहे लेकिन सरकारी स्कूलों के इस्थती इतनी भी बहतर नहीं है अभी जगे-जगे से ये तस्वीरे सामने आ जाती है कि जो बच्चे है वो टाट पर बैठे हुए है गंदा पानी पीने को मजबूर है उनके पास खुली च्छत है बस वहां वो बैठ कर पढ़ाई कर रहे है तो इस्थिया बहुत ज्यादा वहां पर भी सुधरी हुई नहीं है शिक्षा को लेकर तो अर्विन केज्रिवाल को चाहिए कि पहले आप दिल्ली को रॉल मॉडल बना दे क्योंकि लगातार अर्विन केज्रिवाल अपने राज्र को सुधारें बहां के स्थिति को सुधारें इस तरह के प्रदर्शन वानाओं उनसे हर कोई वर्ग खुश रहे यह सुनिश्चित करना जरूरी है ठीक है अपलवी बहुत शुक्रा हमारे साथ जूरने के लिए और तमाम जानकारी हमारे साथ सा नीश you पहूंचे हैं और फियम आवास के बार्म फिद्ररशन कर रहे हैं आप चाहे पंजाब की बात कर लें द्री की बात कर लें दोनों ही राज्रों जी कि हाँ आज सिद्धु जी प्रदर्शन कर रहे हैं, मैं इसको एक सब्द में कहूंगा कि हमारे उसमें कहा गया है कि सठे साक्थम समाचरेत अर्था दुस्ट के साथ उसी तरीके का वेवार करना चाहिए और विंद केजरीवाल जी अपना राजनितिक रोटी सेखने के लि तो सिद्धु ने जो भी किया, मैं तो कहता हूं कि सिद्धु को वहीं पे टेंट गार के उस सियम आवास के पास बैठ जाना चाहिए, अगर सचमुछ वो 22,000 टीचर के जो परमानेंट होने की मांग को लेके सचमुछ वो आसाम वित है और साथी साथ उनकी अगर बाबना के के लिए नामी है, दिल्ली के जो गवर्नर है, उनके हाँ जाके ये सतेंदर जैन और मनिस्तिसोधिया बैटे परेते और घरना प्रदर्शन कर रहे थे, तो सिद्धु ने बहुत अच्छा काम किया है कि पहले अर्विंद केजिवाल अपने राजी को तो समाले, मैं आपके स प्रद्रवी जी का सुन रहा था, उन्होंने एक चीज को छोड़ दिया, दिल्ली में 28 कॉलेजेजेजेजेजें जो पातली या फुली फंडेट हैं दिल्ली गॉपर्मेंट से फंडेट हैं, अभी आजी का निउस है ये, दिल्ली सरकार ने नोटिस निकाल दिया दिल्ली सर हैं, अज़ आजी मिल अ म शिरे हैं, ऑफलाइन जब स्टार्ट होगा, तो उनका क्लास कैसे होगा, तो अगर ये गॉपर्मेंट के इतने ही, इनका सिच्छा मॉडल इतना ही अच्छा है, तो जो दिल्ली के कॉलेज़ हैं, वो पूरे भारत बर्स में अपना एक अलग छाप रखते हैं, यहां के बच्चे जो पड़े लिखे होते हैं, वो अच्छे नौकरी पाते हैं, और उनकी एक अलग बात होती है, और उस नए एडमिशन आये हैं, और सरकार की तरफ से एड़वाज दे आ गई, कि जब तक गोवर्निंग काउंसिल की बो नहीं होगी, मतब गठन में होगा, तब तक आप नए टीचर में ही रख सकते, तो यह क्या ही सारा जाता है, कि आप केवल दिखावे के लिए दिल्ली सरकार क देंटिंग करके बस दिखाना चाहते हैं, कि यह हमारा सिक्षा का रोल मॉडल है, आप के यह जो सिक्षक बिचारे, जो आपने खुदी बता है, बाइस हजार है, और बो पिछले साथ सालों से उम्मीद लगाए बैटे हैं, कि कब उनका परमानेंट होगा, इस्कूल टीचर का यह हाल है, कॉलेज सिक्षक को आप समय पे बेतन नहीं देते हो, और जो जहां कमी है टीचरों की, नए इनवर्सेटी और कॉलेज बनाने की तो छोड़िये, अभी आप देखते होंगे, आज ही के पेपर में, फुल पेज अड़र्टीजमेंट है, कि वो सारे अवरी संड को जो स्कुलों में एक बोजो आया है कि आप अपनी मतलब काम खुद करिये, स्टुडेंट को स्किल डवलप्मेंट कराने से लेके, आप देने में तो बहुत हो, लेकिन उस बच्चे को जो तीचर पढ़ाईगा, उसको कौन अपॉइंट करेगा, उसकी सुगदा, उसका व हो जाती, कितने स्कुल के टीचर की, या प्रोफेशन की तारी हो जाती है कि अर्विन के जरिवाल जो हर जगह दिली मोडल का हावाला देते हैं, और हर जगह कहते हैं कि आप दिली से सीखिए, दिली को देखिए, और दिली के तर्च पर हमारे सरकार बनाईए, लेकिन साफस बात सीधी गये है कि उनको अभी फिलहाल दिली पर ही बहुत जादा ध्यान देने की जरूरत है, बहुत शुक्राइब सर्वेश वर्जे हमारे साथ जुनने के लिए, और तमाम जानकारी और तर्चा हमारे साथ करने के लिए.